नमस्कार दोस्तों, GK Arjun sir YouTube channel पे आपका एक बार फिर स्वागत है। History DSSSB PGT part 132 में। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। वीडियो प्रारंभ करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है इसमें, निम्नलिखित बौद्ध ग्रंथों में से किसमें संघ जीवन के नियम प्राप्त होते हैं? तो संघ जीवन के नियम प्राप्त होते हैं ये विनय पिटक में। आंसर होगा सी, विनय पिटक में। क्वेश्चन नंबर दो है, जैन विश्वास के अनुसार तेईसवें तीर्थकर कौन थे? तो जैन विश्वास के अनुसार तेईसवें तीर्थकर कौन थे? तो ये थे पार्श्वनाथ। पार्श्वनाथ थे तेईसवें तीर्थकर। चौबीसवें जानते ही महावीर स्वामी और प्रथम थे ऋषभ देव। क्वेश्चन नंबर तीन है, जैन धर्म के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो जैन धर्म के संबंध में कौन सा कथन सही है? तो इसका आंसर होगा ए, यह कर्मवाद में विश्वास करता है। यह कर्मवाद में विश्वास करता है। क्वेश्चन नंबर चार है, अपने अभिषेक के किस वर्ष में अशोक ने कलिंग विजय की थी? अपने अभिषेक के किस वर्ष में अशोक ने कलिंग विजय की थी? तो ये कलिंग विजय की थी आठवें वर्ष में, यानी आठवें वर्ष में जो है कलिंग विजय की थी राजा अभिषेक के बाद अशोक ने। क्वेश्चन नंबर पाँच है, चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल में सौराष्ट्र का प्रांतीय शासक कौन था? तो चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल में सौराष्ट्र का प्रांतीय शासक कौन था? तो सौराष्ट्र का प्रांतीय शासक था पुष्यगुप्त। आंसर हो जाएगा बी, पुष्यगुप्त। क्वेश्चन नंबर छह है, कौटिल्य के अर्थशास्त्र में निम्नलिखित में से किस अधिकारी को कर वसूलने का कार्य सौंपा गया था? तो कर वसूलने का कार्य सौंपा गया था समाहर्ता को। आंसर होगा ए, समाहर्ता को। क्वेश्चन नंबर सात है, निम्नलिखित क्लासिकल लेखकों में से किसने कहा कि चंद्रगुप्त मौर्य ने छह लाख सैनिकों की सहायता से संपूर्ण भारत को रौद डाला? तो ये रौद डाला था किसने कहा था? तो ये कहा था प्लूटार्क ने। क्वेश्चन नंबर आठ है, अशोक ने समकालीन शासकों से मैत्रीपूर्ण संबंध बनाए रखा, इसका उल्लेख है। तो इसका उल्लेख है त्रयोदश शिलालेख, यानी तेरहवां शिलालेख में।
क्वेश्चन नंबर नौ है, निम्नलिखित अभिलेखों में से किससे ज्ञात होता है कि राज्य कोष्ठागारों द्वारा अकाल के समय पीड़ित जनों को अनाज का वितरण किया जाता था? तो ये अनाज का वितरण किया जाता था शाहगौरा का ताम्रपत्र अभिलेख से, शाहगौरा का ताम्रपत्र अभिलेख से। क्वेश्चन नंबर दस है, कथन और कारण से। कथन दिया है, मौर्य साम्राज्य का पतन अशोक के बाद प्रारंभ हो गया और तर्क दिया है अशोक ने धर्म विजय की नीति का अनुसरण किया और अपनी सेना विघटित कर दी थी। तो देखिए इसमें ए तो सही है लेकिन आर इसमें गलत है, तो इसका आंसर होगा सी, ए सही है आर गलत है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, निम्नलिखित में से सबसे लंबा व्यापारिक मार्ग कौन सा था? तो सबसे लंबा व्यापारिक मार्ग कौन सा था? तो वो था तक्षशिला से पाटलिपुत्र तक, तक्षशिला से पाटलिपुत्र तक ये सबसे लंबा मार्ग था और जिसकी लंबाई थी पंद्रह सौ कोस। क्वेश्चन नंबर बारह है, हिंद महासागर में मानसून की नियमितता की खोज किसने की जिससे भारत रोम व्यापार को प्रेरणा मिली? तो इसकी खोज किसने की थी हिंद महासागर में मानसून की? तो वो था हिप्पालस। आंसर होगा बी, हिप्पालस। क्वेश्चन नंबर तेरह है, Periplus of the Erythraean Sea में उल्लेखित निम्नलिखित पोताश्रयों में से किसमें मोती पाए जाते थे? तो किसमें मोती पाए जाते थे? तो इसका आंसर हो जाएगा डी, कालची में। किसमें पाए जाते थे? कालची में। क्वेश्चन नंबर चौदह है, कुषाणों ने किन धातु या धातुओं के सिक्के जारी किए? तो कुषाणों ने जो है सोने, चांदी और तांबे के सिक्के जारी किए थे। आंसर डी होगा इसका। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, निम्नलिखित में से किस ग्रंथ में पाश्चात्य जगत को भारत से निर्यात की जाने वाली वस्तुओं की प्रथम विस्तृत सूची प्राप्त होती है? तो प्रथम विस्तृत सूची प्राप्त होती है वह कहाँ से प्राप्त होती है? तो वह है Periplus of the Erythraean Sea से। क्वेश्चन नंबर सोलह है, गुप्तकालीन मुद्राओं पर अंकित श्रेष्ठ कुलिक निगम लेख से तात्पर्य है। तो श्रेष्ठ कुलिक निगम से क्या तात्पर्य है जो गुप्तकालीन अभिलेख हैं? तो इस पर तात्पर्य है श्रेष्ठ कुलिक निगम से साहूकारों एवं शिल्पियों का निगम, साहूकारों एवं शिल्पियों का निगम। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, प्राचीन भारत में निम्नलिखित में से किस शब्द का प्रयोग ऐसी विधवा के लिए किया जाता था जिसका पुनः विवाह विवाह हो जाता था? इसका पुनः विवाह हो जाता था, उसे क्या कहा जाता था? तो उसको कहा जाता था पुनर्भू। पुनर्भू, आंसर होगा सी, पुनर्भू। क्वेश्चन नंबर 18 है, निम्नलिखित में से कौन सा ऋण तीन ऋणों के सिद्धांत में समाहित नहीं है? तीन ऋणों के सिद्धांत में समाहित नहीं है तो वह है पुत्र ऋण। आंसर होगा ए, पुत्र ऋण। क्वेश्चन नंबर 19 है, निष्क्रमण के बाद और समावर्तन के पहले कितने संस्कार होते थे? तो निष्क्रमण के बाद और समाक्रमण समावर्तन के पहले छह संस्कार होते थे। आंसर होगा डी, छह। क्वेश्चन नंबर 20 है, प्रारंभिक स्मृतिकारों के अनुसार ब्राह्मण को शूद्र द्वारा दिया जाने वाला अन्न, तो दिया जाने वाला अन्न जो है ग्रहण नहीं किया जा सकता। आंसर होगा बी, ग्रहण नहीं किया जा सकता। क्वेश्चन नंबर 21 है, शूद्रों के विषय में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और इसमें आपको आंसर ढूंढना है कौन सा सही होगा। पहला दिया है, वैदिक काल में वे दास तथा श्रमिक थे, सही है। दूसरा है, शतपथ ब्राह्मण उन्हें धार्मिक क्रियाओं में भाग लेने की अनुमति नहीं देता था, ये भी सही है। तीसरा दिया है, इसमें कौटिल्य व्यवसाय के रूप में उन्हें कृषि कर्म की अनुमति देता है, ये भी सही है। चौथा है, पूर्व मध्यकाल में वे सत अच्छे और असत बुरे वर्गों में विभाजित किए गए थे, ये भी सही है। यानी कि इसका आंसर हो जाएगा डी, उपयुक्त सभी सही है, एक दो तीन चार। क्वेश्चन नंबर 22 है, निम्नलिखित में से कौन विदेशी यात्री सातवीं शताब्दी ईस्वी में भारत आया था? तो सातवीं शताब्दी ईस्वी में भारत आया था वो था इत सिंह। कौन था? इत सिंह। क्वेश्चन नंबर 23 है, प्राचीन भारत में विद्वान ब्राह्मणों को दान में दिए जाने वाले कर मुक्त ग्रामों को कहा जाता था। तो कर मुक्त ग्रामों को क्या कहा जाता था प्राचीन भारत में? तो ये कहा जाता था अग्रहार। आंसर होगा ए, अग्रहार। क्वेश्चन नंबर 24 है, विष्टि का तात्पर्य है। तो विष्टि का क्या तात्पर्य है? तो इसका आंसर होगा डी, जबरदस्ती और बिना भुगतान के कराई गई मजदूरी को विष्टि कहा जाता था। क्वेश्चन नंबर 25 है, निम्नलिखित में से दाय भाग का लेखक कौन था? तो दाय भाग का लेखक कौन था? तो ये थे जीमूतवाहन।
क्वेश्चन नंबर छब्बीस है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन प्रारंभिक मध्यकालीन भारतीय समाज के बारे में लागू नहीं होता है? तो प्रारंभिक मध्यकालीन भारतीय समाज के बारे में लागू नहीं होता है तो वह है आंसर होगा डी इसमें, ब्राह्मणों ने अपने विशेषाधिकारों को कायम रखा और उसमें उपजातियां उत्पन्न नहीं हुई, ये लागू नहीं होता है। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, निम्नलिखित में से किसने मामल्लपुरम नगरम या मामल्लपुरम नगर की स्थापना की थी? तो मामल्लपुरम नगर की स्थापना की थी नरसिंह वर्मा प्रथम ने, नरसिंह वर्मन प्रथम ने। ये पल्लवी वंश के शासक थे। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, निम्नलिखित में से कौन सी समिति चोल प्रशासन के अंतर्गत व्यापारियों के हितों की रक्षा करती थी? तो व्यापारियों के हितों की रक्षा करती थी वो था नगरम, नगरम थी। क्वेश्चन नंबर उनतीस है, निम्नलिखित मंदिरों में से किसका संबंध चोलों से है? तो किसका संबंध चोलों से है? तो वह है तंजोर का बृहदीश्वर मंदिर। क्वेश्चन नंबर तीस है और अंतिम क्वेश्चन है आज के लिए, चोल राजवंश के निम्नलिखित शासकों में से किसने सर्वप्रथम दक्षिण पूर्व एशिया के विरुद्ध नौसैनिक अभियान चलाया था? तो सबसे पहले नौसैनिक अभियान चलाया था राजेंद्र प्रथम ने। तो ये थे क्वेश्चन आज के लिए। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के यहाँ अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।